अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ sheer khurma banane ki recipe, जो कि टेस्ट में बहुत ही मज़े का और बहुत ही डिलीशियस बनके तैयार होता है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक लीटर के करीब दूध। इसमें ऐड करेंगे एक कप चीनी, आठ खजूर या खुरमा या डेट्स, और यहाँ पर ऐड करेंगे एक कप मलाई का। यहाँ पर हम इसे 20 से 25 मिनट तक पकाएंगे। हम इसे यहाँ पर हाई फ्लेम पे पकाएंगे। यहाँ पर दूध में उबाल आ चुका है, दूध उबल रहा है। अब हमें इसे ऐसी छोड़ देना, यहाँ पर हमें इसे ऐसी छोड़ देना है पकने के लिए। यहाँ पर मैंने लिए है चार बड़े चम्मच घी के। इसमें ऐड करेंगे काजू, बादाम, पिस्ता। और यहाँ पर मैंने दस काजू लिए हैं और पंद्रह बादाम लिए हैं और दस पिस्ता लिए हैं। इनको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब मैं इन्हें यहाँ पर फ्राई कर लूँगी और इसमें ऐड करूँगी बारीक सेवई। आठ से दस मिनट तक हम यहाँ पर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब तक इसमें से एक अच्छी सी महक ना आए तब तक हम इसे यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर इसमें ऐड करेंगे वो दूध जिसको मैंने 25 मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ दिया था। और यहाँ पर हम इसे 10 से 15 मिनट तक ऐसे पकाएंगे हाई फ्लेम पर। यहाँ पर 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर फ्लेम को कर दूंगी बंद। बन के तैयार है हमारा sheer khurma। बहुत ही लजीज और लाजवाब बन के ये तैयार होता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए।